English ki उत्तपती कब हुई कि एग्जैक्ट टाइम बता दें कोई स्टूडेंट या कोई टीचर, कोई भी भारत निवासी English ki उत्तपती कब हुई कोई भी एग्जैक्ट टाइम बता दे, एग्जैक्ट सन बता दे, इस सन को English ki उत्तपती हुई थी। मैं दावे के साथ बोलता हूँ, अगर कोई बताता भी है ना तो उस बहकावे में आप मत जाओ, क्योंकि वो गलत है। सो हे गाइस, नमस्ते, welcome back to YouTube channel rankers 9 10, this is Prateek. तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि what is English. कोई भी इंस्टीट्यूट पे जाते हो या ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, आप ट्यूटर English के लिए ही जाते हो, English पढ़ने के लिए बस अकेले सब्जेक्ट के लिए जाते हो, तो क्या कभी आपने क्रैश क्वेश्चन किया है? क्रैश क्वेश्चन क्या कि English पढ़ने से पहले आप पूछते हो कि what is English, English क्या है? सर क्या आपके दिमाग में कभी ऐसा ख्याल आया है कि English ki उत्तपती कहाँ से हुई थी, किस विधि से हुई थी, English ki उत्तपती कब हुई थी, कहाँ से हुई थी, English हम क्यों बोलते हैं? हमारी मातृभाषा तो हिंदी है, हमारी मातृभाषा इंट-, हमारी मातृभाषा हिंदी है, हमें हिंदी सीखना, हम हिंदी छोड़ के कहीं नहीं जाएंगे, हम English क्यों बोलते हैं? जी हाँ, मैं सब कुछ बताने वाला हूँ कि English का महत्व क्या है, English से आप क्या-क्या कर सकते हैं, English क्यों सीखना ज़रूरी है और English ki उत्तपती कब हुई। पहली बात तो आप नोट कर लेना, English is common language. English जो होती है वो कॉमन लैंग्वेज होती है, ठीक है। अगर देखो भाई, कोई भी भाषा सीखना है आपको, अगर आपने, जैसे क्या होता है कि, अब यहाँ पे प्रश्न उठता है कि भैया English ki उत्तपती कब हुई थी? अंग्रेज़ों के जाने के बाद, जो अंग्रेज़ हमारे देश में आए थे, शासन कर रहे थे, उनके जाने के बाद वही English छोड़ के गए थे यहीं पे। भारत की बात करते हैं तो भारत में अंग्रेज़ों के बाद ही English का महत्व उठा। अगर English नहीं रहती, मैं आपको एग्जैक्ट बता देता हूँ, अगर English नहीं रहती तो हम आज़ाद भी नहीं हो पाते। हमारे कुछ क्रांतिकारी जो English के रूप में बहुत ही बड़े जिज्ञासा थे, बहुत ही बड़े चाहने वाले थे, उन्होंने दोनों भाषाओं का यूज़ किया, हिंदी English, जहाँ पे जिस तरीके, जिस तरीके से यूज़ होना था वहाँ पे उस तरीके से उन्होंने यूज़ किया और अपने देश को आज़ाद करवाया। जो भी नेता हैं, जो भी बड़े-बड़े क्रांतिकारी थे, जो भी फ्रीडम फाइटर थे, सब English जानते थे। English के दम पे ही आज हमारा देश, ये नहीं बोलता हूँ कि मातृभाषा हमारी नहीं है, दोनों को लेके चलना है गाइज आपको, बट English का भी कुछ महत्व है। अगर आप वैश्विक लेवल पे, अपना स्तर बनाना चाहते हो तो English के दौरान ही अपना आपका स्तर बनेगा। वैश्विक लेवल पे आप जाके अगर आप हिंदी बोलते हो तो वहाँ पे आपको हेय दृष्टि से सब देखेंगे।
दरअसल क्या है कि आप इंडिया में हो, ठीक है, आपको ये हिंदी सब समझ लेंगे, हिंदी सब समझ सकते हैं, हम भी समझ सकते हैं, आप भी समझ सकते हैं। बट आप कभी ऐसा हुआ कि आपको बाहर जाना पड़ा तो हिंदी तो समझने वाले हैं नहीं, तो English language is the must for all of student. English बोलना, English सीखना, English लैंग्वेज का ज्ञान करना, हाउ टू स्पीक, कैसे बोला जाता है English, किस तरीके से बोला जाता है, सब कुछ आपको सीखना ज़रूरी होगा। बट ये इस भ्रम में न रहें कि हम अपनी मातृभाषा को ही लेके चलेंगे, अपनी मातृभाषा को नहीं छोड़ेंगे। भाई मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि अपनी मातृभाषा को तो छोड़ दे, राष्ट्रभाषा छोड़ दे, नेशनल लेवल की लैंग्वेज छोड़ दे। भाई नेशनल लेवल की भी लैंग्वेज लेके चलो। जब तक आप एक लैंग्वेज नहीं जानोगे तब तक दूसरे लैंग्वेज के बारे में आप नहीं कर सकते कुछ। हिंदी जाने तो हिंदी का ट्रांसलेट ही तो होता है English, हिंदी का ट्रांसलेट ही English होता है। स्थानीय स्तर पे अगर अपना व्यवहार बनाना चाहते हो तो English इज़ द मस्ट। वैश्विक स्तर पे अगर आप अपना व्यवहार बनाना चाहते हो वहाँ पे भी English इज़ द मस्ट। अगर आप कहीं बाहर गए घूमने के लिए, कुछ करने के लिए, तो वहाँ पे हिंदी समझने वाला कोई नहीं होगा, सब लोग English, जैसे इंग्लैंड चले गए, अमेरिका चले गए, जहाँ पे गए लगभग सभी लोग English जानते हैं, बट हिंदी कुछ ही लोग जानते हैं। तो क्योंकि English जो है वो इंटरनेशनल लैंग्वेज है। अब ये कर सकते हो कि प्राइमरी लैंग्वेज आप हिंदी को रख सकते हो, सेकेंडरी लैंग्वेज आप English को रख सकते हो। मतलब प्राथमिक भाषा जो आपकी है, हमारी है, वो हिंदी है, और द्वितीयक भाषा जो है वो हमारी और आपकी English है। तो हम कोशिश करेंगे दोनों कंबाइंड चीज़ों को सीखने के लिए। कौन सी कंबाइंड चीज़ों को? English से हिंदी बनाना, हिंदी से English बनाना। बोथ आर मस्ट यार, दोनों ज़रूरी है। English से हिंदी बनाना भी ज़रूरी है, हिंदी से English बनाना भी ज़रूरी है। क्योंकि कहीं आपके अगर फ्रेज में, कहीं आपको फ्रेजेस में अगर मिल गया तो आप English से हिंदी कैसे बना पाओगे, हिंदी से English कैसे बना पाओगे। तो इसके लिए आपको किसी भी स्तर पे अपना व्यवहार बनाना चाहते हैं, किसी को भी अपने रूप में अपना, अपने आप को वो दिखाना चाहते हैं कि हाँ I have ability to speak in English, then follow the speak, follow to speak in English यार। क्योंकि English आजकल के देख सकते हो यार, जहाँ पे जाओ तहाँ पे English, N C E R T pattern English. UP board के बच्चे परेशान हैं कि लैंग्वेज समझ में नहीं आ रही है, कुछ हार्ड लैंग्वेज दे दी गई है। English का भैया वर्ड पावर नहीं समझ में आता है, कहाँ कहाँ से मीनिंग्स दी जाती है, क्योंकि वो English से उतनी जिज्ञासा नहीं रहती है, English से उतनी चाहने वाले नहीं हैं वो। तो मैं सबको बोलना चाहूँगा यार, अगर आप सीबीएसई को हो, अगर आप यूपी के हो, तो पैटर्न सबका एनसीईआरटी हो गया है, तो English इज़ द मस्ट यार। प्राथमिक भाषा आप क्या रखो, हिंदी का रखो, बट द्वितीय भाषा आप किसका रखो, English का रखो। अब कोई माई का लाल ये बता दे कि English ki उत्तपती 1835 में हुई थी, 1635 में हुई थी, 500 ईसा पूर्व में ही हुई थी, तो मैं दावे के साथ कहता हूं कि वो गलत है। English ki उत्तपती कब हुई थी, कब नहीं हुई थी, आज तक कोई क्रैक वर्जन नहीं निकला, आज तक कोई ऐसा न्यूज़ नहीं है, आज तक कोई ऐसा थीम नहीं है, कोई ऐसा बताने वाला नहीं कि English ki उत्तपती कब हुई थी।
ठीक है, हाँ ये बता सकते हैं भारत में English ki उत्पत्ति तभी हुई थी जब भारत में स्वतंत्र, भारत स्वतंत्र हुआ था, उसके बाद English जो अंग्रेज छोड़ के गए थे उसी English का हम लोग यूज़ करते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे प्रश्न उठता है कि भैया ठीक है, आपके समझाने के बाद हमें लगता है कि हाँ हमें English सीखना चाहिए, तो English हमें कैसे सीखना चाहिए? तो आपको English सीखने का एक सिंपल सा उपाय है, पहले आप वर्ड पावर को मजबूत कर लो, वर्ड पावर को इतना स्ट्रांग कर लो, इतना स्ट्रांग कर लो, इतना स्ट्रांग कर लो कि अच्छे बेसिस पे आ जाए। जब आप वर्ड पावर स्ट्रांग कर लोगे ना, बस टेंस के आधार पे, मैं टेंस इस तरीके से पढ़ाऊंगा कि आप English फ्लुएंट English बोलोगे, फ्लुएंट English को यूज़ करोगे। ठीक है, English बोलना है आपको टेंस आना चाहिए, वर्ड पावर आना चाहिए। वर्ड पावर और टेंस पे आधारित है English. अगर आपकी वर्ड पावर और टेंस मजबूत है, सब चीज़ें हैं, वर्ड पावर आपके पास है, तब आप English बोल सकते हो। ठीक है, तो यार प्राथमिक भाषा नेशनल लेवल की लैंग्वेज रखो और इंटरनेशनल लेवल के लैंग्वेज को अपने आप को अपने आप में सेकेंडरी लैंग्वेज रख लो। ठीक है, तो हिंदी से English, English से हिंदी सीखना बहुत ही ज़रूरी होता है। English पढ़ाने से पहले हमारे मन में यही एक ख्याल आया था, यार सब बच्चे ऐसा नहीं पूछते हैं कि भैया English पढ़ाने से पहले टीचर से भी नहीं पूछते हैं कि भैया सर English पढ़ाने से पहले आप हमें ये बताइए कि English ki उत्पत्ति कहाँ से हुई थी, English हम क्यों पढ़ते हैं, किस लिए पढ़ते हैं, क्या हमारी स्तर है कि हम English पढ़ते हैं, हमारे पास तो नेशनल लेवल की भी लैंग्वेज है, हम तो वो भी पढ़ सकते हैं, बट हम English क्यों पढ़ते हैं। तो मैंने सोचा कि इस पर एक वीडियो बनाना चाहिए कि English ki उत्पत्ति कब हुई थी, कैसे हुई थी। अगर आपको कोई ऑनलाइन या ऑफलाइन ऐसे कह के भगाता है कि इस डेट को इस स्थिति में हुई थी, तो वो सरासर गलत है। ठीक है, वो बहका रहा है और आप बहक रहे हैं। ठीक है, सो गाइस आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना यार। तो अगर आपको हमसे बात करनी है तो telegram पे ज्वाइन करो, rankers 9 जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। ठीक है, अब अगले प्रोसेस में हम बात करेंगे आपके प्रोज, पोएट्री, सप्लीमेंट्री ग्रामर के इंट्रोडक्टरी पार्ट में। ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ। Thank you so much.